प्रेक्च महुदे, संजोग ऐसा है कि जब कभी उधर से विरपा मुईली जी बोलते हैं तो ठीक उनके बाद मुझे बोलने का ओसन मिलता है विरपा मुईली जी जब बोल रहे थे तो अंग्रेजी के ना जाने कोन-कोन सब्द का इस्तेमाल कर रहे थे मैं तो उतनी अंग्रेजी के उन सब्दों को जानता नहीं लेकिन उनके भाव को मैं समझ रहा था आखे विरपा मुईली जी आप भी वो भी सी समाज के हैं और मैं भी वो भी सी समाज का हूँ का दुख जाने दुखिया का दुख जाने दुखिया माए हिंदुस्तान में दो हिंदुस्तान है एक हिंदुस्तान है गाउं का हिंदुस्तान भारत और दूसरा हिंदुस्तान है जिसको कहते हैं इंडिया विर्पा मुहिली जी आप इंडिया से बोल रहे थे और मैं भारत से बोलता हूँ आप जब बोल रहे थे तो आपकी भासा और आपकी भावना को हिंदुस्तान के मुठी भर लोगों ने समझा होगा और मैं जब बोलता हूँ तो मेरा उत्तर प्रदेश बिहार तक के गरामी छेतर में काम करने बाली मा, बहन, मजदूर, किसान सब समझ रहे होंगा आपने हिंदुस्तान के उस गरविनी मा के बारे में कभी सोचा? नहीं, नहीं, मैं उदाहरन देता हूँ, मैं जिस समय अपने मा के पेट में था, उस समय मेरी मा को अगर दूध, दही, मक्खन, घी, मचली, मांज, अंडा, फ्रूट, क्या कते हैं, ड्राइफ फ्रूट, फल, सबजी, भर पेट खाने को मिला होता, तो साइध आज भी मेरा रंग रूप कुछ दूसरा हो गया होता है। लेकिन चुके, चुके मैं उस मा के पेट से जनम लेके आया हूँ, जिसको भर पेट में मा के पेट में था, तो भर पेट भोजन नहीं मिला, आधे पेट खाके सोती थी, और कभी-कभी मा के पेट में भी, मुझे भूखा रहना पड़ता था। आपने सोचा, आपके दिल में कभी दर्द हुआ, नहीं, नहीं, हम तो जेलों में, आपके राज में जेल में जाते थे तो गाते थे, धनबानों के राज महल, हम गरीब को फासी घर, हम चलो बसाएं नया नगर। मैं धन्यबाद देना चाहता हूँ, स्रीमान परधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को, कि उन्हें ने उस मा के दर्द को समझा, और उस गर्भनी माताओं के लिए छे हजार रुपईया भोजन के लिए दिया, सुनो मेरी बात को, हिंदी भासी इलाके के लोगों, अगर पिछड़े हो, दलीत हो, गरीब हो, मजदूर हो, किसान हो, गाउं की जोपड़ियों में रहने बाले हो, सुनो, अपनी अपनी माताओं तो किस्तन देश को पहुचाओ, छे हजार रुपिया पर ते गर्भनी माताओं को भोजन के लिए मिला, डाक्टर लुईया इसी लोग सभा में खरे होके कहा था, आरे जीस समय में 1960 में गराम पंचाइद का परधान बना, उस समय कितने लोगों का जनम नहीं हुआ था, इसलिए मैं आप लोगों से प्राथना करूंगा, और कास करके रंजीत रंजन, मैं उस कोशी के इलाके में घूमा हूँ, और जितना मेरे सरीर से पसीना अब गया होगा, उतना आज के नोजबान दूध नहीं पीते होंगे, इसलिए आप से मेरी प्राथना है, सुनिए मेरी बात को, डाक्टर लोहिया इसी लोग सभा में श्रीमती इंद्रा नहरु गांधी को कहा था, कि हिंदुस्तान में वो मा, जो गरीब नी मा है, गर्व में बच्चे हैं, उनको भर पेट भोजन नहीं, दाल नहीं, प्रोटीन नहीं, वितामी नहीं, उनको पोशकता तु नहीं मिलता, इसलिए उनके गर्व से विकलांग बच्चे तमजोर बच्चे हिंदुस्तान में पैदा लेते हैं और जिस देश में मा के पेट से गरीब मजबूर विकलांग बच्चे पैदा लेंगे वह देश कभी बलबान नहीं हो सकता है इसलिए उसके तरफ अगर किसी का ध्यान गया डाक्टर लोहिया की उस बानी को किसी ने सुना तो नरेंदर मोदी ने सुना इसलिए डाक्टर लोहिया के सिस्ट होने के नाते मैं नरेंदर मोदी जो कोट को धनवा देता हूँ यह जो योजना के बारे में आप बता रहे हैं हमारी मैटनल मॉटैलिटी रेट ज्यादा है भारत में और डिफरेंट प्रदिश में उडिशा सरकार ने पिछले पांच सालों से महमता योजना शुरू किया और आज जो तो बजेट में आया है यह उसी का ही रिपलाय रेपलिका है इसे पहले ही आजाना चाहिए था महमता योजना इस फॉर फाइव यह आजाना आफ्टर देलिवरी अप दिचाई यह जो जना नहीं नहीं था इस आफ्टर इस अफ्टर इपली जी ठीक है जीए अट पर फाइव सब्सक्राइब कर रहे हैं केंद्रिय जोजना पर और जब केंद्र सरकार की जोजना पर बहस करेंगे तो मालिय मुहिनी जी कह रहे थे कि इस सरकार की न दिशा है न दृष्टी है न संकल्प है कहां से दिखाई परेगा खुद अपने को देखिए इस सरकार की दिशा भी है दृष्टी भी और संकल्प है इसलिए मैं वहीं से शुरू किया हूं निस सरकारों ने अगर उस मा के लिए बेटी के लिए महिला के सम्मान के लिए सुरक्षा के लिए सुद्री करन के लिए ससक्ति करन के लिए कुछ किया है तो सब धनबाद के पात्र है उन्स सब को धनबाद दिया जाना चाहिए लेकिन दिल्ली की सरकार की दृष्टी की बात ह जहीं उस तकलीफ को सहा इसलिए अप जम प्रधान मंत्री बनाता सबसे पहले कहा हिंदुस्तान के उन माताओं को ससक्त करो सबल करो सुद्रिट करो मजबूत करो आर्थिक मांसिक हालत में उनको मजबूत करो जिसे उनके गर्व से बच्चे पैदा ले वो स्वस्त बच्चे पैदा ले सारी दीश्रिकों से मांसिक दीश्रिकों से और जब बा मांसिक दीश्रिकों से सारी दीश्रिकों से बहुत धिक दीश्रिकों से सबल और सक्षम पच्चे को पैदा करेंगे तो वही सीमा पर जाके लड़ेगा और किसान का बेटा सीमा पर लड़ता है सबसे ज़ पानों की और से आपने मेरी मां का इलाज करने का काम किया है खुराग देने का काम किया है इसलिए कोटी-कोटी धनबाद के आपात्रों फिर आप से मैं आगे की और जाओंगा आपने कहा दिशा द्रिश्टी संकल या वित्व मंत्री जी के उस किताब को नहीं पढ़ा जिस कि कि प्रात्मिक्ताव में उन्होंने जो बत लिखा है प्राथमिक्ताओं का निरधारन ए areas US में लेभी है हिंदी में भी है अमरेंजी बानोंने भी पढ़ा होगा हिंदी बालोंने भी पढ़ा भी मैं इस व्यापकिए जंडा को आगे बढ़ाने के लिए अपने बज़च्श प्रस्ताबों को दस विशिष तस तंभों के अंतरगत रखने का प्रस्ताब करता हूं जिन में निमली खित तामिल है नंबर एक किसान नंबर गो ग्रामिन अबादी नंबर तीन जुबा नंबर चार गरीब और विशेश सुभधाओं से पंचित भर्क नंबर पांच अब प्रबंधन नंबर दसकर प्रसाशन एक नंबर पर किसी दूसरे नंबर पर गरामिन विकास तीसरे नंबर पर जुबार बाकि हुंदूस्तान तो इसी में समाज आता है घरी मजदूर किसान कि मिलके बनाएं हिंदूसताँ आपके बजट की प्राथमिक्ता क्या थी गांधी जी ने दर्सन दिया था गांधी दर्सन है नमबर एक किरसी नमबर दो कुटीर उद्योग छोटे उद्योग नमबर तीन है बरे उद्योग सरदार पटेल के मरने के बाद आपने उस प्राथमिक्ता को बदल दिया फिर मैं न नंबर एक पर किर्सी, नंबर दो पर गरामिन विकास, और गाओं किसान सबसे जादे पिछना रहा, उसका कल्यान करने के लिए जोजना में जोड़ दिया गया है, इसलिए इस भारत सरकार को धनिबाद, वहाँ देखिए, वहाँ देखिए, आप लोगों की दिरिष्टी, कही पर निगाएं, कहीं पर निशाना, बात किसी की कर रहे हैं, और गीत किसी का गा रहे हैं, अरे गीत गाईएगा, जिसकी गीत है, उसके लिए गाईएगा तो सुनने में मज आएगा न, आप तो सुना रहे थे, इसलिए आप से मेरी बिनमन प्रार्थना है, किस पर आप सुन हमारा जो एकावन में 71.9% किसान था 2001 में 45.1 हो गया 26.8% किसान कम हो गया किसी मजदूर 28.1 था एकावन में 2011 में 54.9 हुआ 26.08% बढ़ गया एक तरफ किसान अगर कमता है तो खुशी होती है कि वह खेती से हाथ के कहीं दूसरे रोजगार में गया गया होगा बाबू बना होगा महल में गया होगा कुर्सी पर बैठा होगा लेकिन जब दूसरे तरफ देखता हूं तो 26.8% खेतियार मजदूर बहा इसका मतलब जो किसा बन था उसको यह आपने खेतियार मजदूर बनाया जो खेति करने वाला था वह मजदूर बन गया गाउं में रहने वाला 26.8 था वह घटते घटते गाउं के अंदर से कम हो गया सोचा कि गाउं का यादमी कम हुआ है सहर में गया होगा अच्छी दुकान बनाया होगा कर खाना बनाया होगा बाबू बनाया होगा और जब दिल्ली में आये रिक्षा चलाते ठेला चलाते फुटपात पर सोते पेर के नीचे सोते सबसे जादे उप पुर्वी उत्तर पर सब बिहार के जो नोजमान आते हैं दिल्ली में रोजगार खोजने वो मजद का आये थे किसान का बेटा बनके किसी भी जादिका हो यहां रिक्षा चलाता है ठेला चलाता है मजदूरी करता है फुटपात पर सोता है बेर के नीचे रहता है एक पेर के नीचे जनमता है पलत है बरता है साधी होती है दूसरे पेर के छाया के नीचे साधी होती है कोई बड़े लोग है होनी मून बनाने मनाने के लिए सुच जर लेंड जाते हैं अरो बचारे अपना होनी मून उसी पेर के छाये के नीचे बनाते हैं सरक पर गारी घोरा चलता है गरीब का बैचा होनी और आपने कभी उनके बारे में सोचा कियूं नहीं सोचा इसलिए कि आप जिस अरग से आ रही आये थे वो बर्ग चरित ऐसा था किलास करेक्टर आपका ऐसा था आपने उसके लिए नहीं सोचा नरेंद्र रृटी जी इस बअगई से आ… इनका कलास करेक्टर वैसा है इसलिए उस बर्ग की और चिंतन करते हैं ये तो दो भारत का संगर्थ है मैं धन्यबाद देना चाहूँगा नडेंदर मोदी जी को कि उन्होंने भारत में एक नए विजारधारा के साथ जुद्ध को या मंतरित किया है ना जाने जुद्ध का परिणाम क्या होगा लेकिन एक बाद समझ लिजे जुद्ध का परिणाम निकलेगा अच्छा निकलेगा क्योंकि गाओं, गरूब, मजदूर, किसान ये सब अब जग गया है और हिंदुस्तान के 85% लोग असरी नरेंद्र मोदी जी के पीशे खरे हैं, और हिंदुस्तान के 15% लोग हैं, उनके बीच में जुद्ध शिरा है जाया है और इसका निराकरन होगा इसलिए आप से मेरी बिलिवन प्रात्रा है इस पर सोचिए सोचिए, हम कहते जाएंगे लेकिन आप तो सोचेंगे ने आपने कहा उस दिन मलका अरजुन जी बोल रहे थे तो लगू किसान सिमान लगू किसान सिमान की बात कर रहे थे लगू किसान सिमान सिमान किसान 2090 कानमे में सिमान किसानों का परतिसाथ था 59.4% जो घट करके उसकी दो वह किसान 90 »99‐ में और सिमान्त किसान का था 18 Dashamla 8 सिमान्त किसानrot 2010 11 Bub उनक्सट परसेंट सबर्सेंट और जिसे सीमान्त किसानुनों गया सक्षियन enforcement अच्छे से आधानुस भाजने सिमान्त किसान lifts वो छोटे लगुसी मांत किसान बन गए तो दो हेक्टियर पांच हेक्टियर जमीन वाले एक हेक्टियर आधा हेक्टियर जमीन के किसान बन गए इसको किसने इस इस दीज में रहने के लिए मजबूर किया था इसलिए कम से कम आप से प्रार्थना करता हूँ कि आप इसको सुचिए ठंडे दिल से सुचिए हाँ सहाब मलकार जुन साब या आप तो जिस पार्टी से आये हैं हाँ कहिए आपकी भासियन मैं बड़े गंबीरता के साथ सुनता हूँ हमेशा क्यों कि आप एक सोचलिस्ट पार्टी के बैक्राउंड से आये हैं पैदाईस से तो कॉंग्रेस से हुई लेकिन लोई आज यह पहले कॉंग्रेस में थे उसके बाद में सोचलिस्ट बने वो उनके साथ जुड़े हुए थे अब क्या हो गया है अब बाले अवस्ता में कॉंग्रेस थे जो ग्रस्ता अस्रम में सोशलिस्ट में रहे अब सन्यास अस्रम आ गया बीजेपी के साथ है तो बात आओ रहे है लेकिन बात यह है कि क्या आप एक जो लैंड रिफॉर्म्स लाके सबको जो टेनेंट्स को जो बाते गए जमीन है या सर्पलस जमीन जो बाती गई है उस सबको क्या अब कंसॉलिडेट करना चाहते हैं क्या उनके लिए छोटे जो किसान हैं उनके लिए कुछ मदद करना चाहते हैं हम अगर एक तरफ बैग्यानी, मशीनी कrito, आधणी खेती की बात करेंगे. पहले हलवल से खेती होती थी, अब टाक्टर से खेती होती है, पहले मज़़ूर हस्वा weas hein, अब कंबाइन मशीन से गोहम कारता है, एक तरफ कहते हैं कि बैज्यानी खेती करो, मसीनी करित खेती करो, आदूसरे तरफ जमीन का बटवारा करो, वो भूमी सुधार नहीं था, भूमी का लूट था, भूमी सुधार का मतलब बहुत कुछ होता है, जिस पर आप बहुत करेंगे, तब हम कर लेंगे, आप एक बात को छिनने के लिए जो कानुन बनाया है और जटली जी ने उसमें करें दंडों का प्रावधान किया है तो आपने सोचा कि कहां से सान उनीस तो पैस्ट पश्पन सान उनीस तो पश्पन समाजबादी जुबक सभा के पूरी सम्मेलन में ब्याख्यान देते हुए कांचन मुक्ती पर डाक्टर लुहिया ने कहा था अपराधियों के लिए उचित दंड की व्यवस्था रहनी चाहिए और विशेश रूप से अववैधानिक संपतियों को छीने लेने की इसे कानुन बनाने से पहले आबस्थक है कि उसके समर्थन में सक्ति साली जन्मत तयार हो नेरेंगर मोडी जी ने जन्मत तयार करने के लिए कई जोजनाएं चलाई है कि जिससे वो समता समाज को लाने का काम कर सके और समता समाज भारत में आ सके बेनामी संपत्ती छीने जाएंगे किसके छीने जाएंगे कल मानिय प्रधान मंत्री जी ने जब विश्टार से कहा था और फिर कल यही भी मुद्री करन पर साम में मानिय जटली जी अपने प्रतिवासे जबाब दे रहे थे तो सभी के बाद सब चूप हो गए किसी की बानी नहीं निकली कोई तरक नहीं निकला अजब तरक नहीं निकला तो सदन से चल दिए कोई बहाना चाहिए इसलिए आप से आप इस पर सोचिए गवर से सोचिए लेकिन मैं एक बात पूछना चाहता हूं मैली जी आप इतने आकड़े उसमें से देते हैं मैं आकड़ा नहीं जानता लेकिन मैं हर्याना का किसान कहता है हिसाब यू का यू बता कुनमा डुबा क्यू हिसाब यू का यू अब बता कुनमा डुबा क्यू सब हिसाब तो ठीक हैं आकड़े आपके लेकिन हिंदुस्तान के अमीरी गरीमी में फरक क्यों हुआ हिंदुस्तान के गाउं और सहर में फरक क्या हुआ गाउं के किर्सी और उद्योग में फरक क्यों हुआ क्यों हुआ आपकी नीती के कारण हुआ आपकी जोजना के कारण हुआ अंकसास्त्री होते हैं आपके वही अपसर वही अंकसास्री सब वही हैं लेकिन आपके इस बात कभी बहुर नहीं किया आपके सब कुछ वही हैं लेकिन आप एक बार सोचिए कि हिंदुस्तान के अंदर मैं आपको निकाल के बताना चाहता था कि हिंदुस्तान के अंदर कभी इसी लोक सभा में डाक्टर लोहिया ने बोलते हुए कहा था और उसको जड़ा गौर से समझेगा कि उन्होंने कहा था कि जितने हिंदुस्तान में अंकसास्त्री हैं वो अंकसास्त्री साप, विस्धर साप के समान है जैसा भीन बजाओगे, वोईसा नाचेगा, अगर भीन बजाना नहीं जानते तो क्या नाचा आप आओगे इसलिए आप जैस समझेगे, कि वोही अंकसास्त्री है, वोही आकड़ा है लेकिन उस आकड़े को आप चीक से समझ नहीं पाये थे आपका वो अंकसास्री बीन बजाता था आप नास्ते थे नरेंद्र मौधी में पुरसार्थ है परिस्रम है बुद्धी है छमता है युगता है करमचता है इमंदारी है तेजसुता है इसलिए नरेंद्र मोदी अपने हिसाब से उस आकरे को नचा रहा है और हिंदुस्तान के गाउं गरीब कल्यान के वो उसको ले जा रहा है इसलिए इस बात को सोचना चाहिए आपके आप जिसका खाते थे उसका गाते थे नरेंदर मोदी जिसके गाउं गाउं में घूमके परचारक के हैसिय से या गरीब के हैसिय से जिन गरीबों के अन को खाया है नमक को खाया है रोटी को खाया है जिसके घर में सोया है जमीन पर सोया है जिसकी चताई पर सोया है उसने देखा है इसलिए नरेंद्र मोदी की दिरिष्टी उधर है आपकी दिरिष्टी उधर थी इसलिए आपको नहीं पता लगता है दिरिष्टी क्या है मलिका अरजुन सहाब मैं तो धनी हूँ आप आप मैं धनी हूँ इसलिए कि मैं जिस संस्कार में पला हूँ डाक्टर लहीया के संसकार में पला मैं 1950 का संका स्वेंग से बहाँ हूँ यह भी मैं गर्ब के साथ काता हूँ मेरे मेरे उमर के स्वेंग से लग अब भिहार में workforce मान क इलाश्पति मिandert जी थे अजर भी संकर जी के पिता जी थे जो मुझे सिनियर थे नहीं तो मुझे ज़्यादा पुराना स्वंग से बख बिहार में दूसरा नहीं है मैं 1950 का स्वंग से बख रहा समाजबादी आंदोलन में रहा लेकिन मेरे गुरू ने सिखाया कि कचपुतली के जैसे नाचना मत आप जिस समाजबाद में रहा हो उस जबाद में पुष्णों को दलितों को नेता बनाया गया लेकिन उनको कचपुतली के जैसे नचाया गया उनके स्वाभिमान की रक्षा नहीं हुई उनको कभी नेता बनने नहीं दिया उनको नेता नहीं बनने दिया मैं जिस निर्भीकता के साथ मैं जिस निर्भीकता के साथ अपनी पाटी के तरफ से बोल नहां हूँ क्या आप उस निर्भीकता के साथ बोल सकते हैं नहीं बोल सकते हैं प्लीज लूकर दचियार येस मैड़ाम आप से मैं आप से मैं प्रॉन्थना करता हूँ इवाई मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा मैं एक दो जोजना के सामाजY कार्थी अच्छा करके हतम करूँगा पर्धान मंतरी किर्षी सी जोजना पर्धान मंतरी किर्षी सी जोजना अगर मेलकार जुन जी का रहे थे तो इससे ज़्यादा लाब की इसको होगा हर खेत को पानी हर हाथ को काम मिलेगा इससे हर खेत को जब पानी मिलेगा तो पिश्रों को, दलितों को, कमजोर बर्गों को ज़्यादे लाब मिलेगा क्योंकि खेती किसानी वही ज़्यादा करता है उसके खेत में पानी जाएगा उसके जे खेत में हर्याली आएगी चेहरे पर लाली आएगी घर में खुसाली आएगी बेटों को परहाएगा आगे बरहाएगा तब आएगा जब जब खेत में पानी होगा तब तक मेरे खेत में पानी नहीं आया, जमीन भी गई, उत्वादन भी गया, उन्हों जोजनाय भी चली, चलती चली गई, वो जोजना बली किसलिए? ऐसी जोजना बनाओ, जो आगे बढ़ते जाए, कभी जोजना पूरी नहीं हो, इंजिनियर, नेता, अठिकेदार, तीनों मिलक करके तिक्री बनाओ, अलूट लूट के खाते रहो, इस जोजना को कभी पूरी मत होने दो, क्यों? साथ सिस्वी से जोजना चलाए, पस्वी कोशी नहर, आज तक पूरी नहीं, उतर पर्देश की सिचाई जोजना है, क्यों पूरी नहीं हुई, इसके लिए कौन जी मेदार है, परदान मंतरी ने संकल्प लिया है, राज सरकारों का सहयोग मिलेगा, तो हर खेत को पानी मिलेगा, हर हाथ को काम मिलेगा, चेहरे पर ला ली आएगी, घर घर में खुसा ली आएगी, इस से पिछरे, दलीत, गरीब समाज का कल्यान होगा, दूसरी जोजना है, जो मिर् पट बियाह नहीं होता है, आप लोगो ऐसे सोचते हैं, चट मंगनी पट बियाह, जो मिथलांचल में कहते हैं, हिंदुस्तान के अंदर, यह 12 करोर हेक्टियर जमीन है, उसमें मिर्दा परिछन का काम कोई असान नहीं है, यह जुद दस्तर पर इसके लिए, किसी भी ज्यान केंतरों को लैब दिया गया है, उसमें टेस्टिंग मसीन दिया गया है, उसमें जमीन की मिट्टी की जाँच होगी, और मिट्टी के स्वास्त की जाँच होगी, उसमें कौन चीज खमी है, यूडिया कम है, नेटोजन कम है, फॉस्परेस कम है, पोटास कम है, जिंक कम है, सल पर गमार नहीं है मेरा पोता मुझसे जादे होस्यार है क्योंकि कंप्यूटर से नेट से निकाल के सब कुछ को देखता है आधनी खेती करेगा जब उसके हाथ में हिसम मिलेगा तो मिर्दावाला काम उसी तरह है उसी तरह लग उसी मांद किसानों को रुनका आप से मैं प्रा जोजना को ठब कर दिये कहीं गोदाम नहीं है बिहार में तक्स में गोदाम नहीं है तक्स किसान का धान नहीं खरीद रहा है सरकार करें सारे 300 रुपे कुंटल मैं किसान हूँ अपना 120 कुंटल धान 1200 रुपे बेचके बिहार में आया हूँ कहां है वेवस्ता बिहार सरकार क बागी कहते हैं वही है उतर परदेश में किसान भटक रहा है क्यों नहीं बेवस्था की गई गल्ला गोदाम क्यों नहीं बनाया गया इसलिए नहीं बना कि अगर गामीन गल्ला गोदाम बनेगा पैक्स के अंदर धन खरिदा जाएगा किसान को ज़्यादा रेट मिलेगा किसान खुद हाल हो जाएंगे तो ये मील चलाने वाले बैपारी कहा जाएंगे इसलिए किसान का गीत गाते रहो अम बैपारियों को लाव पहुंचाते रहो किसी का गीत गाओ किसी को लाव पहुंचाओ इस पर जड़ा सोचिए आप से यही कहने के लिए मैं खरा हुआ हूँ आएई भारत सरकार के लिए बित मंतरी जी ने परदान मंतरी जी ने मुद्रा बेंक की अस्ताहपना की किस वो लाव मिलना है जितने मिले उसको जितना मिले उसको कौन दे रहा है इसलिए आप से सुनिये गोर करके ये मुद्रा बैंक से बिना ग्रैंटी के सेल्फ ग्रैंटी पर दस लाक तक कर जा दिया जाता है आपने कभी इस पर सोचा था क्या कि खुद के खुद की जमानत बनके और दस लाक तक रुपिया मिले ये गरीब लेगा गरीब को मिलेगा किसान के बेटे को मिलेगा मजदूर के बेटे को मिलेगा पिछिरों के बेटे को मिलेगा दलित के बेटे को मिलेगा समाज के उपहासित खमजोरबर को मिलेगा उसके घर में खुद साली आएगी एक कौसल विकास जोजना क्या है चम्रे का काम, लोहे का काम, गिटी का काम, मिटी का काम, ये काम कौन करता है ये सभी काम करने वाले हैं पिछडे और दली समाज के लोग उनके कौसल विकास है, उनके हाथ में कौसल है लेकिन कोई परमानिकता नहीं थी निने मोगी ने सोचा कि AI Ćई में कहां परहे जाएगा ई-ight में कहां परहे जाएगा इसलिए गाओ गाओ में कौसल विकास जोजना के लिए परसिक्षन के अंदर बनाया तीन हजार रुपिया उनको परसिक्षन के समय में मिलेगा और गाव में बच्ट करके अपने कोसल की लोगे उनको एक सर्टिफिकेट मिलेगा, राज का मिलेगा, मिस्तिरी का मिलेगा, हलवाह का मिलेगा, कोदारी चलाने का मिलेगा, सब काम गराम इंच्छत में करने वाले उन गरीबों को कोसल विकास का प्रमान पत्र मिलेगा, वो भ वार अपने खेत में हल चला रहा था मेरे गाउं के बगल में डीफेंस का हवाई पटी है जाहा जुर रहा था तो मैं रुख गया मैंने सोचा यह उपर से कुछ बोल रहा है हवाई जाहा जुरा ने बला तो मैं अपने अंदर से का क्या बोल रहा है तुम यही कह रहा है कि मैं तकनिकल हों हबाई जाहाज उड़ा हूं तो जा नधी हाज उतार के और हम मेरा हल लगा मुंट पकर करके जोत के बता हबाई जाहाज उड़ाने में centपिक आ고 हूं तुम नधी कर दोनों का सवछा भराबर है मेरी बीथिया हम नधाने इस मेरी भी-धिया तुम पीशेस निकलता है काली भैस काली गाय में फरक न करें अच्छा याबे जो किसानी की बात करते हैं हम नेता नहीं है जो नाटक करते हैं सिनेमा में एक फिरो आता है हल चलाता है कंधे पर जुआ रखता है एक तरह बैल को जोता है अब फटे कप्रे फार के जिस अच्छे कप् अब फटा है लेकिन उस बिश्य दिखा रहा हो बोलो ना बचपन में था था हम तो बचपन में फटे कपने पहने थे हम जिस समय थे उस समय यह जीन्स फिंस जीडिक पतलू नहीं था हम तो जो अन्टर पैंट भेन तो हो आप उड़्ोरी वाला पेंट पांगते थे अब ब देश में परके आती हो कहीं से कहीं और किसी के बारे में अप नाटक करते हो इसलिए आप से आप इस बात को समझे सभापती महोद है मैं इस देश के उन लोगों को समझाना चाहता हूं कि जो आदमी अपने नाटक के द्वारा अपने अपने नाटक के द्वारा अपने भरंप सब कुछ को देखता है और एक एक नियता की जनम से लेके मरंत की कहानी निकाल के पढ़ लेता है गोगुल के मारफ़त से इसलिए हम किसी को धोखा नहीं दे सकते आखिर में पड़ा आखिर में मैं खाना चाहूंगा एक एक जोजना को लीजिए जो प्रधान मंत्री जी ने गिनाया बित मंत्री जी ने गिनाया उन सभी जोजना को लीजिए गाओं में सरक बनाने के लिए प्रधान मंत्री गढामी सरक जोजना अटल भीहरी बाजपरी ने चलाया था उस समय में उनके साथ मंत्री था क्यों चलाया गाँ में सरके नहीं मैं उसी इलाके में जनम लिया हूँ सवापती महोदय कि बार के समय जब चलता था उसी इलाके से संतोष जी है जब उस कोशी के इलाके में खमला के इलाके में बारसाथ के समय चलता था अगर चलना होता था तो तीन किलो मीटर साइकिल चरह मुझेखसे हैं साइकल साइकल नो मुझे पर जो अब JUST साइकल मुझे पर जो कभी में साइकिल पर क्यों इसलिए कि सरक नहीं थी ककीचर को और हमारी बैटी साधिय करके आती थी अगर वजना उन्होंने प्रधान मंत्री गडामिन सरक्ट की जोजना से रुखी, रुको, गाउ की गरीबनी बेटी रुको, पिछले दलित की बेटी रुको, अब तुम भी पैदल नहीं जाओगी, तुम भी ससुराल से आओगी, जीप गारी पर बैठके अपने ससुराल तक जाओगी, बनाते हैं ऐसा किया कि तीन वरस की जोजना को एक साल में चालू किया कि थोड़ा थोड़ा इट धरदो कहीं का इटा कहीं का रोड़ा भानवती ने कुनवा जोड़ा चिलिया नास कर दो, इंटेल दाल दो, सरक बनेगी नहीं गाँ को खांसेंगे, लोग को एक बोटी सी पर लड़ेंगे लेकिन गाँ के लोग इतने मुरक्त हो रहे हैं भाई नरेंदर मोधी जी, प्रधान मंत्री गरामिन सरक जोजना के लिए 27,000 करोर रुपिया जो दे रहे हैं और कितरा किलो मीटर से अब 113 की, 115 किलो मीटर रोज प्रधान मंत्री गरामिन सरक जोजना का लक्ष रखा है इससे गाँ बदलेगा गाँ में सरके जाएगी, गाँ की गलिया पक्की होगी आपने मनरेगा चलाया मैं कहता हूँ सारे पैसे से लेके हमारे गाँ की गलियों को पक्खी करन कर देते गरामिन सरकों को पक्खी करन कर देते हमारे ट्रेक्टर चलाने का रास्ता देते हमारे मसीन चलाने का रास्ता देते हमारे मोटर साइकिल चलाने का रास्ता देते गाउं में गारी जाने का रास्ता बनाते गाउं का काया कल पर खल्यान हो जाता सबसे जादे रोजगार और सबसे जादे विकास का साधन है आपका ध्यान उसर क्यों नहीं गिया बात करने से नहीं काम करके दिखाओ नरेंद्र मोदी बात में नहीं काम पर भी स्वास रखते हैं इसलिए आपसे मैं कहना चाहता हूँ आपसे मैं कहना चाहता हूँ कि जरा इन बातों पर गौर से सोचिए कहते हैं कि वाकियों नहीं बताईए साथ साथ बरस तक साथ साल तक आप देर दो साल सवा दो साल तक की सरकार साथ वरस में आपने किया नहीं कते इतने दिन में खरके दिखाओ कभी दाजी ने कहा धीरे धीरे रेमाना धीरे सब कुछ होई माली सीचे सोगरा रितु आये फल होई जब जोजनाय चली है तो उसमें समय लगेगा दिर्ग कालिन जोजना है कोई दस वरस में कोई 20 वरस में उसका परिणाम मिकलेगा राष्ट निर्मान एक बात है और अपना घर निर्मान परिबार निर्मान अपने संतान का निर्मान एक अलग बात है दोनों की देख करी चला हसंत हसंत अपने याद नयाब हैं जिनका आदिन अंत दोसरे का दोस्त देखते देखते हस्ते हस्ते मत चलिए अपने की गठ्री उखो लिए उसमें अपने को जहां किये आखिर आप ने क्या किया जो आप 400 से उपर सीट वाले याद 44 पर आगए सोचिए आप ब्याठ्या करिए याप हम कहां दो पर थे मानियाद बानी जी हैं हम कहां दो पर थे जाते जाते आद 280 पर पहुँच गए आखिर हम में कुछ गुन होगा काबलियत होगी लोगों में लोगों ने विस्वास किया होगा बो अंत में इतना ही कोऊगा नोट बंदी की चर्चा बहुत किये किसान की बात बहुत किये कल भी भर दिन चर्चा किये आज भी उतने बात इनोट बंदी है कि हरी किर्तन है आपका जो जब-जब संकत आए तो भगवान का किर्तन करो ड़्ोल बजाओ इसलिए जब से सून कितरे जिन से एक बार राम जिला के मैदान में वो अन्ना हजारे जी ने अरे कोई नेता है दुनिया भर में ढोल पिठने बाला उसका मैं नाम नहीं लूगा वो उसमें किर्टन करता था अर सबेड़े से साम तक ढपढ़ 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 ढोल बजावे लोग तंग आ गए तो हम लोग पार्ललेमेंट में कहां किसी तरह ही ढपढ़ा को बंद करो किसी तरह बंद करो ढपढ़ा बंद कर आये उसलितरह जब से आच तारीक स्ट्रू हूँ आलम यदार जब देखिए, किया है नोटबंदी किसान को गरीब को मज़दूर को किसान को गरीब को मज़दूर को हम तक किसान है 2,000 रुपईया हमारे बिहार रुत्तर परदेश में दो हजार रुपईया महिना से जादे नगदी किसी किसान के घर का नहीं है चाबल अपना दाल अपनी यहूं अपना सबजी अपनी दूध अपना दही अपना हमारे तरह बचा के 4,000, 2,000, 5,000 रुपया घर में रखे थे एक दिन में बदल के ले आए और चैन तीन महिना चार महिना तक घर में छो महिना तक खर्चा चलाए तो गालेजा फटता है उनका जो फाइव थार होटल में जाते थे राजारानी रहते थे उस सूट का किराया एक दिन का एक लाख जेर लाख एक होटल में मैं गया तो कहा यहां एक सूट है उसका पांच लाख एक रात का खिराया है मैंने कहा चल भहिया थोड़ा देखा दे कि उसमें क्या है मैं गया तो मैं पूछा इसमें रहने बाला मरता है कि नहीं तो कहा मरता तो जब है हम कहा जब इसमें तो इसी में आके कहां मरेंगे इतने बरे घर में भगवान भी डर जाएंगे इसलिए उस जोपनी में रहने वाली की बात करिए आप उनकी बात करते हैं जो पैसा खरस्ते नहीं है पैसा को फूकते हैं आप उनकी बात करते हैं जो पैसा खर्च नहीं करते हैं पैसा को उड़ा पैसे को लुटाते हैं, एक बार इसी सदन में चर्चा हुई, इतने पैसे, उतने पैसे, चर्चा में आई, एक मेरे साथ ही, संजोग से मैं नहीं कूँगा, वो बरे हैं, एक दिन उनके पास गये तो वो बोथल निकाल के पीने लगे, हमने का कुन सर्वत है, तो उने का बिला मैं दिमाग में जोड़ने लगा, आपने बाप 45,000 का सर्वत तो जीवन में हम पी पाएंगे, ये एक बोतल, तो आपको उनकी चिंता है, जो 45,000 के बोतल का सर्वत पीते हैं, उनका क्या होगा, रे उनका क्या होगा, बहुत मौज उड़ाए हो, बहुत मस्ति किये हो, देश करके खाए हो, नरेंद्र मोधी आएगा, ऐसा तौला लगाएगा, कि सब का दिवाला निकल जाएगा, गाव गरीव किसान में दूर, खुशाल और अमीर बन जाएगा, उसके बेटे के चेरे पर लाली आएगी, उनके घर में खुशाली आएगी, इसलिए, इसलिए, तीक ब आप मेरी बात न समझेंगे क्योंकि आप तो अच्छ वकील है आप तो अच्छ वकील है नयान जो ज्यादे पशा देगा उशका बहस करते हैं आप वकील है उसके ज्च जदा फीश देगा उसकी बहस करेंगे चांगज़ भी नना पुछेंगे को उसने कराइम किया है कि नहीं किया है आनति में मोदी जी ने कहा सब का साथ सबका विकास सबका साथ है सबका विकास उस सब में कौन नहीं है हिंदू है, मुसल्मान है, सिख है, इसाई है, गरीब है, अमीर है, पिछरा है, दलित है सबका साथ, सबका विकास, खेत में पानी, सबके खेत में पानी हर हाथ को काम, सबके हाथ के काम हर के चेहरे पर लाली, सबके चेहरे पर लाली हर गरिवी गर्फने मैता को 6,000 रुपया सब के घर में 6,000 रुपया कोई भेद नहीं है किसी जात के लिए ना अल्प संख्यक है ना बहुत संख्यक है हिंदूस्तान एक समान है इसलिए समधिरिष्टी रखिए सब के लिए बराबर का काम करिए सब भारत उठेगा भारत सक्ति साली बनेगा भारत मजबूत भारत जितना सक्ति साली बनेगा देश सक्ति साली और मजबूत बनेगा हमारा हिस्ता जादे आएगा जब सब का बेटा नोकरी पाएगा तो सबसे जादे पिछले बरके भी हम नुक्री पाएंगे क्योंकि हमारी संख्या जादे है दलित ज्यादा नुक्री पाएगा क्योंकि उसकी संख्या ज्यादा है जब सब का विकास होगा उसे मेरी हिस्यदारी ज्यादा होगी जब सब का कल्यान होगा मेरी हिस्यदारी जदा होगी इसलिए उस दिश्ची कों से हम सोचते हैं तो नरंद्र मोदी जी की जोजना ने हिंदुस्तान में आर्थिक परिवर्थन शमाजिक परिवर्थन राजनीतिक परिबरतन, सांस्कृतिक परिबरतन और धार्मित परिबरतन यह सब की वोर जो आगे बढ़ रहे हैं इसी से हिंदुस्तान का कल्यान होने बाला है इसलिए मैं इस बजट का समर्थन करता हूँ इस वर से प्रार्थना करता हूँ कि है इस वर नरेंदर मोदी की रक्षा करिये अगर कोई संकट आवे तो हम लोगों पर थोड़ा थोड़ा मांट दीजिए लेकिन नरेंदर मोदी के ओपर कोई संकट नहीं आवे तो गाव गरीब किसान का नयन का तारह है हिर्दय का दिल का धरकन है उसकी रक्षाया आप करना जिसे वो आगे कुछ करके दिखाएंगे धनिवाद